हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ मेवा पाक की रेसिपी, जिसे श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर विशेष रूप से हर घर में बनाया जाता है। इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, आइए देख लेते हैं। सबसे पहले पोस्ता लिया है दो चम्मच दो चम्मच ही गोंद ली है छः से सात हरी इलायची ली है, पच्चीस से तीस काजू लिए हैं, इनको कट कर लिया है। एक मुट्ठी भर के किशमिश ली है, पच्चीस से तीस बादाम लिए हैं, इनको भी कट कर लिया है। आधा कप खरबूज की मींग ली है और आधा ही कप नारियल घिसा हुआ लिया है। एक बड़ा कप मखाना लिया है। चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई रख लेंगे, उसमें घी डालेंगे दो चमचे भर के। आप थोड़ा थोड़ा घी करके डालिए जितनी ज़रूरत हो, एक बार में ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। जब ज़रूरत होगी तो हम घी बढ़ा लेंगे। अब हम इसमें गोंद डालेंगे, गोंद को तलेंगे आराम से। गैस बहुत तेज़ नहीं होनी चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा धीमी होनी चाहिए। मीडियम आंच पे हम इसको आराम से तलेंगे। हो सके तो गोंद में धूप लगा लीजिए, सीली हुई नहीं होनी चाहिए। अब इसे निकाल लीजिए। गोंद हमारा अच्छे से सिक गया है, फूल गया है। हाथ से दबाकर देख सकते हैं कि अंदर से ये अच्छे से पफ हो गया है। अब हम बादाम डालेंगे और आराम से इसको भी तलेंगे। बादाम को तलने में बहुत समय नहीं लगेगा, लेकिन पहले इसलिए डाला है क्योंकि बादाम का कुकिंग टाइम अलग होता है और काजू का अलग, इसलिए काजू बाद में डालेंगे, साथ में डालेंगे तो काजू जल्दी लाल हो जाता है। काजू को हल्का सा चलाएंगे और तुरंत ही हम इसमें किशमिश ऐड कर देंगे। साथ में खरबूज की मींगी भी डाल देंगे क्योंकि इसको भी सेकने में बहुत समय नहीं लगेगा। अब हम इसको धीमी आंच पर आराम से थोड़ा चलाएंगे। देखेंगे हमारे बीज चटकने लगे हैं, थोड़ा सा पफ होने लगेगा, आपको दिखेगा, समझ में आ जाएगा कि बीज हमारे चटकने लगे हैं। जैसे ही वो चटकना शुरू हो, हम इसमें पोस्ता डाल देंगे और साथ ही नारियल भी डाल देंगे। हमें नारियल को भूनना नहीं है, बस हल्का सा सौटे करेंगे जिससे कि वो हमारी Barfi जो हम बनाएंगे वो ख़राब ना हो। अगर नारियल कच्चा डाल देंगे तो बरसात के दिनों में फंगस आ जाती है, इसे बस हल्का सा गैस बंद कर देंगे, चला लेंगे, नारियल हल्का सा भुन जाएगा और हमारी Barfi की लाइफ उससे बढ़ जाएगी। अब हम इस पूरे मिश्रण को एक प्लेट में शिफ्ट कर लेंगे और वापस उसी कढ़ाई में थोड़ा सा देसी घी और डालेंगे। जब घी गर्म हो जाए तब उसमें मखाने डाल देंगे। लगातार चलाते हुए धीमी आंच पर हम मखानों को भूनेंगे। छः से सात मिनट में मखाने हमारे भुन जाएंगे, उनका कलर चेंज हो जाएगा। आप चाहें तो हाथ से फोड़कर भी देख सकते हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे।
अब हम पाक के लिए चाशनी तैयार करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने दो कप चीनी ली है और उसमें एक कप पानी डाला है। आप चाहें तो पानी की क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं, उससे चाशनी बनाने में समय कम लगेगा। आप लगातार चलाते रहिए, लगातार चलाते हुए चाशनी बना लीजिए। थोड़ी देर में देखेंगे कि चाशनी गाढ़ी होने लगी है, बुलबुले आने लगे हैं। आप हाथ से टच करके देख लीजिए कि चाशनी एक तार बनने लगे। जब आपकी चाशनी में एक तार बनने लगे तब आप इसमें अपना ड्राई फ्रूट मिक्स ऐड कर दीजिए। गैस का फ्लेम धीमे ही रखिएगा, बहुत तेज़ मत रखिएगा। अब हम इसमें मखाना और गोंद डाल देंगे। जो मखाने हमने भुने थे और गोंद, उसको मिक्सी में पल्स मोड पर क्रश कर लिया था। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चाशनी और ड्राई फ्रूट्स अच्छे से मिक्स हो जाएं तब गैस बंद कर दीजिएगा। बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करेंगे, अगर ज़्यादा तेज़ तक हम पकाएंगे तो हमारी चाशनी खिल जाएगी और Barfi अच्छी नहीं जमेगी। अब एक प्लेट लेंगे, उसमें चिकनाई लगाएंगे। कोशिश करिए कि पहले से ही प्लेट में चिकनाई लगा कर रखें, मैंने ध्यान नहीं दिया इसलिए बाद में लगा रही हूँ। और जो भी तैयार मिश्रण है उसको गरम-गरम ही प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम इसको स्पैचुला की हेल्प से दबा देंगे और आधा से एक घंटे बाद हम इसमें नाइफ से हल्के से कट लगा कर रख देंगे, जिससे कि Barfi हमारी आसानी से निकल आए। फिर जब वो खूब अच्छे से ठंडी हो जाए तो दो घंटे बाद आप चेक कर लीजिएगा कि आपकी Barfi कितनी देर में ठंडी हो गई। आप उसे अच्छे से पीस काटिए, देखिए पीस कितना साफ कटा है। लीजिए, आपकी Barfi तैयार है। इस जन्माष्टमी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको कुछ भी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.